Hello my dear students, very good morning. I am Prerna, your home science mentor. आप सभी का स्वागत है स्टूडेंट मेरे आज के सेशन में। सो, जल्दी से मेरे साथ सेशन में जुड़ जाएंगे, सेशन को लाइक शेयर करेंगे स्टूडेंट और आज की क्लास को पूरा अटेंड करेंगे। आज आप लोगों को स्टूडेंट क्लास में कराने वाली हूं मैं डार्ट्स के बारे में। सो फुलनेस ऑफ गारमेंट हमारा आज का टॉपिक रहने वाला है, जिसको हम कल कंप्लीट करेंगे। आज हम शुरू कर रहे हैं इसे। आज हम लोग डार्ट के बारे में जितना मैक्सिमम जान सकते हैं उतना जानेंगे स्टूडेंट। एंड कल की क्लास में हम लोग ईजिंग क्या होती है, गैदरिंग क्या होती है, शेयरिंग क्या होती है एंड टक्स क्या होते हैं, इनके बारे में जानेंगे, जिससे कि जो बच्चे मेरे यूट्यूब लर्नर हैं, जो तैयारी कर रहे हैं, जिनको बहुत अच्छे से ये तैयारी करनी है, वो एटलीस्ट इस क्लास को अटेंड करके डार्ट के कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से समझ सके। सो क्लास को लाइक शेयर कर दो पहले ही भाई, अच्छी लगे तो, एंड पूरा बाद में भाई जो लाइक करना चाहता है वो बाद में कर देना, जिसे बाद में लगता है कि चलो आज की क्लास फ्रूटफुल थी, कुछ वर्थ था, कुछ हमने सीखा, सो वो लोग बाद में भी कर सकते हैं। सो सभी लोगों को वेरी गुड मॉर्निंग, जितने भी ये हैप्पी फेसेस हैं सब लोगों को very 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 good morning students, ठीक है जी। सो जो भी मेरे साथ जुड़े हैं, essential fatty acid, essential amino acid, MUFA, PUFA. देखो मैंने कल भी आप लोगों को बोला था कि मुझे यहाँ पे लाइव चैट में मत बताया करो कि मैम हमें ये टॉपिक करा दीजिएगा, मुझे बताया करो स्टूडेंट अब मेरे कमेंट सेक्शन में, यानी कि जो क्लास के नीचे कमेंट का ऑप्शन आता है वहां बताया करो, जिससे मेरे लिए इजी हो जाता है, क्योंकि स्टूडेंट मैं वहां पे लाइव चैट में नहीं देख पाती। बाद में क्लास होने के बाद ना लाइव चैट मुझे ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद मिलती है देखने के लिए, ठीक है ना। Thank you so much student. ये ध्यान रखिएगा कि मुझे आपकी जो लाइव चैट है ना, देखो लाइव चैट सिर्फ तब तक रहती है जब तक क्लास चलती है, उसके बाद लाइव चैट स्टूडेंट 24 घंटे के बाद देखने के लिए मिलती है। सो, उससे बेहतर यह है कि आप मेरी हर दिन की क्लास के नीचे मुझे टॉपिक बता दो कि मैम ये करा देना, मैं वो करा दूंगी। आप लाइव चैट में हमेशा लिखते हो पर मुझे कहीं भी ना बाहर लिख के नहीं बताते। चलो आज का टॉपिक देखते हैं स्टूडेंट। आज मैं आपको करा रही हूँ किस चीज के बारे में, परिधान में फुलनेस कैसे होती है, यानी कि स्टूडेंट हम लोग परिधान में पूर्णता कैसे लेकर आते हैं, ठीक है ना। सो जो लोग मेरे साथ सेशन में जुड़ गए हैं भाई सभी लोगों को गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा रहे। हम करने वाले हैं फुलनेस इन द गारमेंट, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड मुझे लगता है कि बहुत सारे स्टूडेंट के लिए एक बड़ा कंफ्यूजिंग टॉपिक भी है। ज्यादातर बच्चे इस टॉपिक में यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं कि मैम ये ये होता है तो फिर ये क्या होता है, अच्छा ये ऐसे नहीं होता मैम तो ये क्या होता है। सो बहुत ज्यादा बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है। चलिए इसके बारे में आपको दिखाते हैं आज। सो सबसे पहले जानते हैं स्टूडेंट के फुलनेस होती क्या है। जो गारमेंट में हम फुलनेस को यूज करते हैं, क्या पर्पस है, क्यों करते हैं, क्या है गारमेंट में फुलनेस और क्या इसका इस्तेमाल है, क्यों ये डाली जाती है, इसके बारे में बात करते हैं स्टूडेंट। आज आप बिंदी में अच्छे लग रहे हो, thank you so much. चलिए ध्यान से देखते हैं student, fullness is done to shape a garment. सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, मैं हैशटैग लगाती जा रही हूँ, जो जो चीजें इंपॉर्टेंट है आप उन्हें नोट डाउन करते रहिएगा कि हमारे कपड़ों में जो हम फुलनेस को यूज करते हैं, क्यों करते हैं स्टूडेंट, क्योंकि कपड़ों में फुलनेस को यूज करने से क्या होता है स्टूडेंट, हमारे कपड़े में शेप आती है, यानी कि फुलनेस हमारे कपड़े को क्या देती है, आकार देती है। इस पॉइंट को याद रखिएगा स्टूडेंट, अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए कि जो फुलनेस है वो हमारे कपड़े को क्या देती है स्टूडेंट, आकार देती है। ये पॉइंट आप लोगों को क्लियर होना चाहिए। दूसरा point, it also aids in garment fitting. अब एक और पॉइंट आप लोगों को मिल गया स्टूडेंट, ये क्या पॉइंट है कि फुलनेस की वजह से आपके गारमेंट में क्या आती है स्टूडेंट, फिटिंग आती है। यानी कि जो व्यक्ति क्या करता है, कपड़े को पहनता है, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा, जो व्यक्ति कपड़े को पहनता है कपड़ा उसकी बॉडी पे अच्छे से फिट हो जाता है, यानी कि गारमेंट की फिटिंग के लिए भी स्टूडेंट क्या जरूरी है, गारमेंट की फिटिंग के लिए आपकी फुलनेस देना बहुत जरूरी है। सो, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है स्टूडेंट कि गारमेंट में फुलनेस को यूज करने से आपके कपड़े को शेप मिलेगी। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपके कपड़े को फिटिंग मिलेगी। तो हमें दो पॉइंट मिल गए ना। पहला पॉइंट क्या मिला है स्टूडेंट कि हमारे कपड़े की शेप अच्छी हो जाती है, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है स्टूडेंट कि कपड़ा जो होता है आपकी, उसमें क्या आती है स्टूडेंट, जो फिटिंग है वो अच्छी आती है, ठीक है ना। ये दो पर्पस हमारे मेन पर्पस है। For ease of movement and comfort fullness is introduce in the garment. एक और पॉइंट मिल गया हमें स्टूडेंट, इसको ध्यान से देखिएगा। वो पॉइंट क्या है कि अगर आप गारमेंट में क्या करते हैं, फुलनेस को ऐड करते हैं स्टूडेंट, या इसको क्यों इंट्रोड्यूस किया गया है, यानी कि हम अपने कपड़ों में क्यों हमने फुलनेस को इंट्रोड्यूस किया है स्टूडेंट, क्या जरूरत आन पड़ी हमें कि भाई फुलनेस को ढूंढा गया, खोजा गया या इसको कपड़ों में डाला गया, क्यों, ऐसा क्या था? उसका रीजन ये था स्टूडेंट कि जब आप अपने कपड़ों में फुलनेस को इंट्रोड्यूस करते हो, ऐड करते हो, सो आपको मूवमेंट करने में आसानी रहती है। मान लीजिए स्टूडेंट कि किसी को बोला जाए कि उसको क्या करना है, उसको स्कर्ट पहननी है और स्कर्ट ना बिल्कुल ऊपर से नीचे तक बिल्कुल ऐसे ना बिल्कुल सीधी हो, ठीक है, वो व्यक्ति चल भी नहीं पाएगा, उसके ना ऐसे ऐसे करके पैर चलना शुरू हो जाएँगे। सो, उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई चुन्नट डाली जाती है, कोई प्लीट डाली जाती है, कोई डार्ट बनाया जाता है, वो इसलिए ही तो बनाया जाता है ना कि मूवमेंट करने में आसानी रहे। अगर स्टूडेंट आपको क्या कहा जा रहा है कि आपको क्या करना है, आपको कोई स्ट्रेट स्कर्ट पहननी है, उसमें कोई कट ना हो, कुछ ना हो, सो आप चल भी नहीं पाओगे, है ना, आपको बैठने में दिक्कत होगी। सो ये ध्यान रखिएगा कि आपके बॉडी मूवमेंट आसानी से हो सके, इसके लिए हम कपड़ों में क्या करते हैं स्टूडेंट, फुलनेस को ऐड करते हैं, ठीक है ना। सो हमारे किस चीज को इजी बनाता है स्टूडेंट, अगर हम कपड़ों में फुलनेस को ऐड करते हैं तो हमारे जो बॉडी मूवमेंट होते हैं ना, ये उन्हें क्या बनाता है स्टूडेंट, इजी बनाता है।
ठीक है, ये ध्यान रखिए वो क्या हो जाते हैं, इजी हो जाते हैं और हमारा कपड़ा पहनने में कंफर्टेबल हो जाता है। ठीक है, इस चीज को याद रखिएगा कि जो कपड़ा आप पहन रहे हो स्टूडेंट वो पहनने में काफी कंफर्टेबल हो जाता है। यानी कि आप देखते भी होंगे स्टूडेंट कि कोई इंसान बहुत ज्यादा फिटेड कपड़ा पहन के बैठता भी है ना, उसे बहुत दिक्कत होती है। जैसे कि नैरो वाली जो पैंट आती है, जो सूट के साथ नैरो पैंट चलती है, अगर आप उन्हें पहन के कोई आपसे कहे कि किसी के घर कथा में जाओ और ऐसे पल, पा, आलती पालथी मार के बैठ जाओ, सो बैठने में दिक्कत होगी या नहीं होगी? जबकि अगर आपसे कोई कहे कि प्लाजो पहन के बैठ जाओ, सो आप इजीली जमीन पर बैठ जाओगे। सो डिफरेंस है दोनों चीजों में, इसको रिलेट कर पा रहे हो? दोनों चीजों में अंतर है कि जब हम जमीन पे बैठे हैं पालथी मार के, सो हम नैरो पैंट में नहीं बैठ सकते, पर हम प्लाजो में बैठ सकते हैं। क्यों स्टूडेंट, ऐसा क्यों है? क्योंकि उनके अंदर एक फुलनेस है, उसकी वजह से वो कंफर्टेबल हैं, वो लूज हैं, और उनमें स्टूडेंट कहीं ना कहीं क्या होता है, जब हम उनमें फुलनेस को ऐड कर देते हैं, किसी भी फॉर्म में ऐड करते हैं, उससे क्या फायदा होता है स्टूडेंट कि हम आसानी से बैठ सकते हैं। ठीक है ना, ये ध्यान रखिए स्टूडेंट कि जैसे कि मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल एक और पॉइंट आ जाता है कि आप ना, अगर आप प्लाजो की बात करोगे तो आप मुझसे ये कह सकते हो कि मैम प्लाजो में कहाँ फुलनेस डाली गई है, प्लाजो में तो कोई फुलनेस नहीं होती, वो तो बस ढीला होता है, लूज होता है, इसलिए हम उसे आसानी से पहन के बैठ जाते हैं। सो ऐसा बिल्कुल नहीं है स्टूडेंट, प्लाजो में भी आपको पता है ऊपर लास्टिक डाली जाती है, और लास्टिक में स्टूडेंट क्या होता है, लास्टिक की हेल्प से हम कपड़े को एकत्रित करते हैं, है ना, और उसमें चुन्नटें डालते हैं, उसी की वजह से स्टूडेंट वो आपका क्या रहता है, कंफर्टेबल रहता है बैठने में। सो ये ध्यान रखिए कि फुलनेस क्या करती है, आपके कपड़े को शेप देती है, फिटिंग देती है स्टूडेंट, बॉडी मूवमेंट को इजी बनाती है और आपके कपड़े को क्या बनाती है स्टूडेंट, कंफर्टेबल बनाती है, जिसे आप आसानी से पहन सकते हो और आपको एक आराम का अनुभव हो सकता है उसे पहनने के बाद। ठीक है, एक एक पॉइंट को नोट डाउन करते रहना बहुत अच्छे से, बिल्कुल भी इसमें लापरवाही मत करना। नेक्स्ट पॉइंट आता है there are various type of fullness. So student आपके गारमेंट में अलग-अलग तरीके की फुलनेस होती है जिनको हम इस्तेमाल करते हैं। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा कि गारमेंट में फुलनेस कितनी तरीके की होती है, क्योंकि एग्जाम में अगर बाई चांस ये ऑब्जेक्टिव आ जाए कि भाई कपड़े में फुलनेस कितनी तरीके से डाली जाती है, सो ये भी आपको पता होना चाहिए कि जो कपड़े में हम फुलनेस डालते हैं स्टूडेंट, उसके बहुत सारे कुछ तरीके होते हैं। जैसे कि पहला तरीका आप डार्ट के माध्यम से डाल सकते हैं, दूसरा तरीका आप टक्स के माध्यम से डाल सकते हैं, तीसरा तरीका आप प्लीट्स के माध्यम से डाल सकते हैं, and the fourth one is gather के माध्यम से डाल सकते हैं। सो, अब आपको ये चीज क्लियर रहनी चाहिए कि ये जो चार टॉपिक आपके सिलेबस में आते हैं ये किसका कंबाइंड फॉर्म है स्टूडेंट, फुलनेस ऑफ गारमेंट का कंबाइंड फॉर्म है। आप इनको चारों के नाम ले लो या फिर अपने माइंड में इस तरीके से याद कर लो कि फुलनेस ऑफ गारमेंट में क्या-क्या चीजें आती हैं। हम कपड़े को जो पूर्णता देते हैं किन-किन चीजों से देते हैं, डार्ट से देते हैं, टक्स से देते हैं, प्लीट से देते हैं और गैदर से देते हैं। ये पॉइंट क्लियर रहना चाहिए। अगर इतना कॉन्सेप्ट भी क्लियर है तो हमें आंसर को पहचानना काफी इजी हो जाता है। जिसके कॉन्सेप्ट बिगड़े हुए होते हैं ना, वो ही एमसीक्यू में गलती करता है। अदरवाइज अगर हमें कुछ भी नहीं आता ना, तभी भी हम एमसीक्यू में थोड़ा थोड़ा समझ के आंसर कर देते हैं। सो उसके लिए बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलिए आगे ध्यान से देखते हैं स्टूडेंट। नेक्स्ट सेक्शन आता है हमारा, fabric is two dimensional, has only height and weight. अब यहाँ थोड़ा गणित लगेगा, इसको समझते हैं स्टूडेंट। देखो जैसे मान लीजिए स्टूडेंट हम कपड़े की बात कर रहे हैं कि कपड़े को मैंने बोला टू डायमेंशनल होता है। क्यों होता है स्टूडेंट? क्योंकि कपड़े को अगर आप देखेंगे, ये मान लीजिए कपड़ा है, सो कपड़े में क्या होती है स्टूडेंट, लंबाई होती है और चौड़ाई होती है। दो चीजें होती है ना सिर्फ कपड़े में, लंबाई और चौड़ाई। मान लीजिए स्टूडेंट ये एक मान लीजिए मेरी जैकेट है, ठीक है ना, ये जैकेट है। सो इस जैकेट में क्या है, अगर मैं इसको ऐसे देखती हूँ तो इसकी लंबाई है, और अगर मैं इसको ऐसे देखती हूँ स्टूडेंट तो इसकी चौड़ाई है। दो ही चीजें हैं ना कपड़े में, ये चौड़ाई होती है, आपकी लंबाई होती है, दो चीजें हो गई ना, लंबाई चौड़ाई हो गई। पर स्टूडेंट अगर मैं एक इंसान की बात करूं तो क्या उसमें सिर्फ लंबाई चौड़ाई है? ऐसा होता है? नहीं होता। ये ध्यान रखिएगा कि गारमेंट जो होता है स्टूडेंट, वो आपका जो बनता है वो इस हिसाब से बनाया जाता है कि वो आपका किसी इंसान को अच्छे से फिट हो जाए। सो फैब्रिक क्या है स्टूडेंट? फैब्रिक है टू डायमेंशनल। ये ध्यान रखिएगा, फैब्रिक क्या है स्टूडेंट, टू डायमेंशनल होता है, ठीक है। और टू डायमेंशनल का मतलब क्या है कि इसमें आपकी क्या होती है, सिर्फ हाइट एंड विड्थ होती है, यानी कि स्टूडेंट इसमें सिर्फ लंबाई और चौड़ाई होती है। इस चीज को ध्यान रखिएगा। पर स्टूडेंट जब हम एक इंसान की बात करते हैं ना, वो थ्री डायमेंशनल होता है, ठीक है जी। एक मनुष्य, अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं थ्री डायमेंशनल हूं, मैं आपकी बात करूं तो आप थ्री डायमेंशनल हो। क्यों हो स्टूडेंट? क्योंकि आपकी हाइट भी है, आपकी विड्थ भी है और आपकी डेप्थ भी है, ठीक है ना। तीन चीजें हैं स्टूडेंट, वो कैसे हैं अभी बताती हूँ, देखिए ध्यान से देखिएगा। मान लीजिए स्टूडेंट अगर मैं इसकी बात करती हूँ, ठीक है, मोबाइल फोन है, ठीक है ना। सो ये जो आपका मोबाइल फोन है स्टूडेंट, अगर मैं इसमें क्या देखती हूँ, ये वाली चीज देखती हूँ, ठीक है ना, यानी कि ये वाला पोर्शन देखती हूँ। इसमें स्टूडेंट ये हो गई मेरी लंबाई, ठीक है ना, ये हो गई मान लीजिए चौड़ाई। पर अगर मैं इसकी नीचे से लेके ऊपर तक काउंट करूं तो ये हो गई इसकी गहराई। सेम वही इंसान का फंडा रहता है कि अगर मैं अपनी बात करती हूँ स्टूडेंट, ये मेरी लंबाई है, ठीक है ना, ये मेरी चौड़ाई है, और स्टूडेंट ये यहाँ से यहाँ तक जो बीच का पोर्शन है जिसको मैं चौड़ाई कह रही हूँ, वही मेरी क्या है स्टूडेंट, गहराई भी है। सो ये ध्यान रखिएगा कि पूरा जो इंसान है वो तीन प्रपोर्शन से मिलके बन रहा है, जबकि कपड़ा आपका दो प्रपोर्शन से मिलके बन रहा है। कपड़े में सिर्फ लंबाई और चौड़ाई है, जबकि इंसान में लंबाई भी है, चौड़ाई भी है और मोटाई भी है। सो यहाँ पे वो थ्री डायमेंशनल है। तो एक टू डायमेंशनल चीज को थ्री डायमेंशनल वाली चीज पे फिट करने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा, है ना। ऐसा तो है नहीं कि एक सीधा सपाट जो कपड़ा है वो इंसान के ऊपर ऐसे ही फिट हो जाएगा, नहीं हो सकता ना, फिटिंग नहीं आएगी ना। सो उसके लिए क्या किया जाता है स्टूडेंट कि जो आपका ये टू डायमेंशनल फैब्रिक है जिसमें सिर्फ लंबाई और चौड़ाई है, उसको एक थ्री डायमेंशनल इंसान के ऊपर फिट करने के लिए आपके फुलनेस के तरीके खोजे गए हैं, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। इसलिए ही क्या किया गया है स्टूडेंट, फुलनेस का तरीका ढूंढा गया है कि ठीक है जो टू डायमेंशनल चीज है उसमें इस तरीके से हम कर्व्स डालेंगे, इस तरीके से हम चुन्नटें डालेंगे, हम डार्ट बनाएंगे, प्लीट बनाएंगे कि वो एक टू डायमेंशनल कपड़ा आराम से एक थ्री डायमेंशनल वाला पर्सन पहन सके और उसको स्टूडेंट कोई भी दिक्कत ना हो, वो कंफर्टेबली उसे क्या कर सके, वियर कर सके, ठीक है ना। आगे देखिए student, fullness is done to create variety. और स्टूडेंट फुलनेस क्या करती है, आपके कपड़े में ना वैरायटी लेकर आती है। क्यों लेकर आएंगी? अब मान लीजिए मेरा मन कर रहा है कि मैं एक लहंगा पहनूं या मैं एक स्कर्ट पहनूं और उस स्कर्ट में मैं चाहती हूं मैं बॉक्स प्लीट डालूं, कभी मैं चाहती हूं मैं इन्वर्टेड बॉक्स प्लीट डालूं, कभी मैं चाहती हूं मैं सनरेज प्लीट डालूं, कभी मैं चाहती हूं स्टूडेंट मैं नाइफ प्लीट डालूं, है ना। तो मैं अलग-अलग तरीके की प्लीट्स अपनी स्कर्ट में अगर डालूंगी सो ऑब्वियस सी बात है ना कि कपड़ा अलग-अलग वेरिएशन का लगेगा। मान लीजिए वंदना जी हैं, रचना जी हैं, एंड मानसी है, रुचि है, ठीक है ना, कृष्णा जी हैं, ये सारे लोग हैं, ये पांच लड़कियां खड़ी हैं और पांचों अलग-अलग तरीके की प्लीट वाली स्कर्ट पहन के खड़ी हैं। सो क्या पांचों की स्कर्ट एक जैसी लगेगी? नहीं लगेगी, पांचों में वेरिएशन होगा। क्यों? क्योंकि हमने वैरायटी ऐड की है। किसके थ्रू ऐड की है? फुलनेस के थ्रू ऐड की है। सो इस चीज को आपको समझना पड़ेगा कि कपड़ों में वैरायटी लाने के लिए भी फुलनेस को डाला जाता है, ठीक है। आ जाते हैं हम मेन टॉपिक पे जो कि है dart. So this is a basic introduction जो मैंने आपको अभी तक बताया वो पूरा बेसिक इंट्रो था। फुलनेस क्या है, कितने प्रकार की है, क्यों हम फुलनेस को यूज करते हैं। अब हम बात करते हैं डार्ट्स की, ठीक है। सो इतना क्लियर था ना जितना अभी तक बताया स्टूडेंट, इसमें कोई डाउट तो नहीं था आप लोगों को कि मैम ये चीज समझ नहीं आई, फुलनेस है क्या या क्यों हम फुलनेस को यूज करते हैं, क्या पर्पस है, इतना सॉर्टेड है ना, इसमें कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट? यस और नो एक बार कमेंट सेक्शन में मुझे लिखकर बता देना। देखो स्टूडेंट, जो डार्ट्स होते हैं ना, डार्ट्स आपके ना एक तरीके से मान लीजिए एक ऐसा पॉइंट होता है जिस पॉइंट की वजह से आपके गारमेंट में फिटिंग डाली जाती है और शेप दी जाती है, ठीक है ना। अगर मैं इसको एक नॉर्मल वर्ड में एक लाइन में कहूँ, सो डार्ट आपके गारमेंट को शेप देता है। और शेप कैसे देता है स्टूडेंट? इस तरीके से देता है कि पहनने वाले व्यक्ति के लिए भी वो आसान हो जाता है और काफी कंफर्टेबली वो उसे वियर कर लेता है, ठीक है। इसको समझिए student, dart is a triangular fold which act as an essential part in dress making. So student जो डार्ट होते हैं ना, सबसे पहली बात कि एक ट्रायंगुलर फोल्ड होते हैं, इनको याद कर लीजिए कि डार्ट जो होते हैं स्टूडेंट वो क्या होते हैं, डार्ट स्टूडेंट एक तरीके के ट्रायंगुलर फोल्ड होते हैं। ट्रायंगुलर मतलब ये तिकोने होते हैं। एक बात अपने माइंड में बिल्कुल क्लियर कर लो कि डार्ट हमेशा कैसे होते हैं स्टूडेंट, त्रिकोणीय होते हैं और ये एक त्रिकोणीय तह होती है जो कपड़े में लगाई जाती है, ठीक है ना। गैदर क्या होती है, गैदर होती है स्टूडेंट चुन्नट। बच्चों के फ्रॉक देखे होंगे ना बचपन में, जो छोटी छोटी लड़कियां फ्रॉक पहनती हैं उनके ये जो ये वाला एरिया होता है ना कमर वाला, इस पे ऐसे ऐसे करके कपड़े को इकट्ठा करके जो आपकी क्या डाली जाती है, चुन्नटें डाली जाती है ना, वो गैदर होती है। सो, हमें पता सब है, बट हमें वो जो लैंग्वेज है ना उसके अकॉर्डिंग खुद को साइंटिफिक चीजों को समझाना है। जानते हम सब हैं, हमें पता है कि भाई हम फ्रिल लगाते हैं, फ्रिल पहले पेटीकोट में नीचे की तरफ लगाई जाती थी, आजकल वो स्लीव्स में लग रही है, आजकल वो सूट्स में लग रही हैं। सो हमने सब देखा है, हमने सब देखा है, पर ये होता क्या है स्टूडेंट, हमें उसे साइंटिफिक वे में अलग-अलग जगह जो सेट करना है ना वो हमें नहीं पता, वो हमें उसको क्या करना है, एड ऑन करना है, ठीक है। सो गैदर होती है चुन्नट। अब यहाँ पे आपको डार्ट के लिए एक बात याद रखनी है स्टूडेंट के जो डार्ट है वो होते हैं आपके त्रिकोणीय तह, यानी कि कपड़ों में स्टूडेंट तह बनाई जाती है। हम कपड़े को थोड़ा सा फोल्ड करते हैं और उसे सिलते हैं, वो डार्ट होता है। और डार्ट की एक खासियत यह है स्टूडेंट कि डार्ट हमेशा ट्रायंगुलर होता है। इस चीज को याद कर लीजिएगा, डार्ट कोई भी जगह लगाया जाए, कैसे भी लगाया जाए, डार्ट हमेशा ट्रायंगुलर होता है, यानी कि डार्ट की शेप हमेशा कैसे निकल के आती है, त्रिकोण की फॉर्म में निकल के आती है। ये आपको पता होना चाहिए कि डार्ट होता है ट्रायंगुलर, ये वर्ड याद कर लीजिएगा। दूसरी बात, हम इसे ड्रेस मेकिंग का एक एसेंशियल पार्ट मानते हैं, यानी कि स्टूडेंट जो हम अपना कपड़ा तैयार करते हैं ना, ठीक है, सो ये ध्यान रखिए स्टूडेंट, जो कपड़ा तैयार किया जाता है, कपड़ा बनाने की विधि में एक बहुत इंपॉर्टेंट जो हिस्सा है वो डार्ट होता है, ठीक है। इस चीज को समझिए student, it shape a flat piece of fabric to fit into natural curves of the body in bust area, arm hole, neck line and waist line. So ये ध्यान रखिए स्टूडेंट के डार्ट का काम क्या है कि डार्ट आपके उस फ्लैट पीस ऑफ फैब्रिक को, मैंने अभी बताया था ना कि कपड़ा क्या है, एक समतल, एक सपाट, लंबाई और चौड़ाई वाला टू डायमेंशनल एक चीज है आपकी, जिसे हम कहते हैं फैब्रिक। उस टू डायमेंशनल चीज को स्टूडेंट ये क्या करता है, उस फ्लैट पीस ऑफ फैब्रिक को ये फिट बनाता है, जिससे कि जो हमारी बॉडी के नेचुरल कर्व्स होते हैं ना, जो हमारे शरीर के स्टूडेंट क्या होते हैं, शारीरिक जो माप होते हैं हमारे, जो आकार है हमारे शरीर का, उस आकार के अनुसार स्टूडेंट ये एक समतल कपड़ा जो है ना उसे फिट बनाया जा सके, इसके लिए डार्ट का इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है ना। कि जो डार्ट है वो उस समतल कपड़े को किसके अनुरूप बनाता है, हमारे शरीर के अनुरूप बनाता है, जिससे कि जो हमारी बॉडी के कर्व्स हैं उसके अकॉर्डिंग वो समतल कपड़ा सेट हो सके, ठीक है। आगे देखिए स्टूडेंट, इसकी वजह से जो हमारी बॉडी के कर्व्स होते हैं, जैसे कि हिप्स वाला पोर्शन, कमर वाला पोर्शन है ना स्टूडेंट, आर्म होल वाला पोर्शन जो होता है एंड गले वाला पोर्शन जो होता है, उस पे स्पेशल इफेक्ट डाले जाते हैं और वो कर्व्स जो दिखते हैं ना वो डार्ट की वजह से दिखते हैं। सो वो कर्व्स को दिखाने के लिए बॉडी का जो हमारा स्ट्रक्चर है उसके अकॉर्डिंग कपड़े को शेप देने के लिए कपड़ों में डार्ट का इस्तेमाल किया जाता है। सो ये पॉइंट आप लोगों को सॉर्टेड रहना चाहिए, क्लियर रहना चाहिए, ठीक है ना। चलिएगा आगे ध्यान से देखिए स्टूडेंट, डार्ट निशान लगाने को कहा जाता है क्या? नहीं स्टूडेंट, डार्ट निशान नहीं होते हैं।
डार्ट आपका एक अलग एलिमेंट है स्टूडेंट जिसको कपड़ों में डाला जाता है। बताऊंगी अभी आप लोगों को कि डार्ट होता क्या है, चिंता मत कीजिएगा, अभी आपको सारी चीजें समझाऊंगी स्टूडेंट। एक क्वेश्चन आ रखा है, टक्स क्या होता है स्टूडेंट। देखिए जो टक्स होते हैं ना वो कपड़ों में डाले जाते हैं, कपड़ों में सिलाई लगाई जाती है, फोल्ड किया जाता है उन्हें थोड़ा थोड़ा और उसको डेकोरेटिव फॉर्म में किया जाता है। कुछ आपके बॉक्स की फॉर्म में बनते हैं, कुछ डायमंड की फॉर्म में बनते हैं और उनके नाम भी उन्हीं के अनुसार रखे जाते हैं, जैसे कि डायमंड टक, बॉक्स टक्स, वो भी बताऊंगी आप लोगों को, ठीक है, कि होते क्या है। सो जब वो कल की क्लास हम पढ़ेंगे सो आप लोगों को वो कल समझ में आ जाएंगे, परेशान मत होइएगा। आज पहले डार्ट पे फोकस कीजिए। आ जाती है next term, they are mostly use in women's garment. So student जो डार्ट का इस्तेमाल किया जाता है ज्यादातर कहाँ किया जाता है? महिलाओं के कपड़ों में। इस बात का ध्यान रखिएगा स्टूडेंट कि डार्ट का जो ज्यादातर हम इस्तेमाल करते हैं किसके कपड़ों में करते हैं स्टूडेंट? महिलाओं के कपड़ों को बनाने में करते हैं। इस चीज को रट लो, याद कर लो कि डार्ट ज्यादातर वुमेन क्लोथिंग में इस्तेमाल किए जाते हैं, ठीक है। They play a major role while designing dress and cannot be ignored. So student जब हम कोई भी ड्रेस को डिजाइन कर रहे होते हैं भाई डार्ट को समझना हमारे लिए तब बड़ा जरूरी हो जाता है, हम इसे इग्नोर नहीं कर सकते। अगर हमने कर दिया सो ड्रेस में फिटिंग नहीं आएगी, या तो डार्ट या टक या प्लीट या गैदर कुछ ना कुछ डालना पड़ेगा जिसकी वजह से फुलनेस आ सके, अदरवाइज काम नहीं चलेगा, ठीक है ना। चलिए आगे ध्यान से देखते हैं स्टूडेंट। यस, तकियों में भी बने हुए होते हैं। पहले समय में जैसे कि मेरी मदर का एक शादी के टाइम का ब्लाउज था, सो उनके ब्लाउज में पीछे की तरफ यहाँ पे ना गले के नीचे टक्स बने हुए थे। सो वो टक्स का फैशन काफी पहले बहुत समय चलता था और उनमें ना बीच में मोती भी लगाए जाते थे टक्स में। आप लोगों ने भी अपनी मम्मी वगैरह की अगर कोई ऐसा ब्लाउज या कुर्ता वगैरह देखा हो सो उसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि टक्स में मोती भी लगाए जाते थे पहले। अब तो फैशन धीरे धीरे आउट हो गया है टक्स का, बट फिर भी मतलब पहले काफी पॉपुलर था, ठीक है ना। आगे देखिए student, while preparing darts, stitching should start from the broad edges of the dart and move towards to the tip of the dart. क्या लिखा है स्टूडेंट यहाँ पे, इस पॉइंट को याद करो, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ये आपको यहाँ से यहाँ तक अच्छे से पता होना चाहिए। जब हम डार्ट की स्टिचिंग करते हैं ना स्टूडेंट, हम डार्ट को सिलते हैं कपड़ों में, ठीक है ना। डार्ट जब कपड़ों में बनाए जाते हैं स्टूडेंट तो एक बेसिक रूल फॉलो किया जाता है, और वो बेसिक रूल क्या है कि जब भी डार्ट को प्रिपेयर किया जाएगा, जो स्टिचिंग लगानी शुरू होगी स्टूडेंट, वो हम ब्रॉड एरिया से लगाना शुरू करते हैं, तब हम उसे टिप की तरफ लेके जाते हैं। सो मान लीजिए स्टूडेंट जो आपका डार्ट है वो इस तरीके का है, सो डार्ट का जो ब्रॉडर एरिया होगा वो ये वाला है और जो टिप एरिया होगा वो ये वाला है। ऐसा ही होगा ना, टिप मतलब नैरो, यानी कि जो क्या है स्टूडेंट तिकोना है, पतला है। सो यहाँ पे चौड़ाई है, ये इसका ब्रॉडर एरिया है, यहाँ से सिलाई लगाना शुरू करेंगे और इसे टिप की तरफ लेके जाएंगे। इस चीज को स्टूडेंट याद रखिएगा, ठीक है ना। इस चीज को आप समझ सकते हैं, याद रख सकते हैं कि यहाँ पे स्टूडेंट क्या है, ब्रॉडर एरिया है, ऊपर की तरफ जाएगा ये टिप एरिया है। सो जब भी डार्ट में स्टिचिंग की जाती है इस बेसिक रूल को फॉलो किया जाता है, चाहे हम किसी भी तरीके का डार्ट क्यों ना बना रहे हो, बट ये बेसिक पैटर्न फॉलो जरूर होगा।
Dart are normally done before a garment is stitch. और ये भी ध्यान रखिए स्टूडेंट कि कपड़े के सिलने से पहले ही उसमें डार्ट डाल दिया जाता है। सो, ऐसा नहीं है कि डार्ट कोई ऐसा डेकोरेटिव इफेक्ट है जिसको हम बाद में एड ऑन करेंगे, नहीं, डार्ट को स्टूडेंट कपड़ा सिलने से पहले ही उसमें क्या कर दिया जाता है, एड ऑन कर दिया जाता है। सो, एक फाइनल गारमेंट की स्टिचिंग से पहले उसमें डार्ट को ऐड किया जाएगा, ठीक है ना। Thank you so much भाई जो लोग अच्छी अच्छी तारीफें कर रहे हैं आज। It helps in making the garment more fitted. और ये स्टूडेंट करता क्या है कि आपके कपड़े को और भी ज्यादा फिटिंग देता है आपकी बॉडी के अकॉर्डिंग। सो डार्ट का काम क्या है, बॉडी को फिट दिखाना एक तरीके से कपड़े के अंदर। यानी कि आप मान के चलिएगा कि अगर हम कोई कपड़ा पहन रहे हैं तो वो हमारे शरीर के आकार के अनुसार लगना चाहिए, हमारे शरीर पे पहनने के बाद वो अच्छा लगना चाहिए। इस चीज के लिए स्टूडेंट यूज किया जाता है डार्ट। चलिए आगे ध्यान से देखते हैं। अब डार्ट के टाइप्स की बात करते हैं स्टूडेंट, तो ध्यान रखिएगा जो आपके डार्ट है मेनली दो तरीके के डार्ट होते हैं जिनको सबसे ज्यादा पॉपुलर माना जाता है, और ये दो तरीके के बाद जो आपके बाकी अगर कहीं लगाए जाते हैं वो इनका वेरिएशन हो सकता है। अदरवाइज ये दो डार्ट हैं जो काफी पॉपुलर हैं जिनको गारमेंट में सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। सो फर्स्ट वन कौन सा आता है स्टूडेंट, सिंगल पॉइंटेड डार्ट। नाम याद रखिएगा, इनके नाम में बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं, ठीक है ना। फर्स्ट आता है स्टूडेंट सिंगल पॉइंटेड डार्ट। अब आपके सिंगल पॉइंटेड डार्ट क्या होते हैं, ठीक है, इसको अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा। जो सिंगल पॉइंटेड डार्ट होते हैं स्टूडेंट, इसका मतलब क्या है, नाम क्या बता रहा है हमें, single pointed. So single pointed का मतलब क्या होगा स्टूडेंट, जहां सिंगल पॉइंट है। इसको वर्ड को समझने की कोशिश कीजिएगा। सिंगल पॉइंटेड डार्ट का मतलब क्या होगा स्टूडेंट, जहां सिंगल पॉइंट है, जहां पे जो पॉइंटर वाला एरिया है ना वो सिर्फ एक होगा। मान लीजिए मैंने ये आपको ये बना के दिखाई थी एक पिक्चर, है ना, इस पिक्चर में मैंने बोला कि इसका ब्रॉडर वाला एजेस है, ये इसका पिन वाला पॉइंट है, एक तरीके से जो पॉइंट वाला एरिया है वो एक पॉइंट वाला एरिया है। सो सिंगल पॉइंटेड डार्ट में क्या देखने के लिए मिलेगा स्टूडेंट कि जो ये पॉइंट वाला एरिया है ना, ऐसे वाले डार्ट में वो एक ही एरिया होगा। इस चीज को याद रखिएगा स्टूडेंट, आपका जो ये पॉइंट वाला एरिया है स्टूडेंट वो एक ही एरिया होगा, ये आपको याद रखना है, इसलिए हम इसे सिंगल पॉइंटेड डार्ट के नाम से जानते हैं, ठीक है। चलिए इसको अच्छे से समझिए स्टूडेंट। जो सिंगल पॉइंटेड डार्ट होते हैं उनको हम स्टैंडर्ड डार्ट के नाम से भी जानते हैं और हाफ डार्ट के नाम से भी जानते हैं। ये पॉइंट ना हमेशा मिस नहीं करने चाहिए, ऐसी ऐसी चीजों को नोट डाउन करते रहना चाहिए। कनिका मेरा बर्थडे आज नहीं है, मेरा बर्थडे अगस्त में होता है, ठीक है। सो ये ध्यान रखिए स्टूडेंट कि जो आपका ये डार्ट होते हैं, जो सिंगल पॉइंटेड डार्ट होता है, सिंगल पॉइंटेड डार्ट को हम लोग स्टैंडर्ड डार्ट के नाम से भी जानते हैं और हाफ डार्ट के नाम से भी जानते हैं। इस पॉइंट को याद कर लो, इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लो, जिससे कि अनदर नेम हमें हर चीज का पता होना चाहिए कि क्या होता है, ठीक है ना। सो सिंगल पॉइंटेड डार्ट का नाम है standard dart, half dart. These dart are in triangular shape. ये भी डार्ट कैसा होता है स्टूडेंट, ट्रायंगुलर शेप में होता है। सो ये क्या, हर डार्ट ट्रायंगुलर शेप में होता है। इस चीज को भी याद रखना कि डार्ट चाहे कोई भी डाला जाए, मोस्टली डार्ट की शेप ट्रायंगुलर ही निकल के आती है, ठीक है।
Wider at one end. अब इसकी एक चीज का ध्यान रखो स्टूडेंट, इसकी खासियत को समझने की कोशिश करो कि ये एक एंड पे तो स्टूडेंट चौड़ा होता है, वाइडर होता है, and narrower on the other end, और दूसरे एंड पे स्टूडेंट ये नैरो होता है। इसके डिस्क्रिप्शन से, ठीक है, हमें चीजें आसानी से समझ में आ जाएंगी, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। यस, जो आपका पीक पॉइंट है ना, वही पॉइंटेड वाला पॉइंट होता है student. Thank you so much student. So आपके इस वाले डार्ट की खासियत क्या है कि इसमें एक पॉइंट होगा स्टूडेंट वाइडर वाला, एक पॉइंट होगा नैरो वाला। इतना समझ गए हम। अब मैं डार्ट बना के दिखाती हूँ आपको। मैंने अभी पिक्चर नहीं देखी है देखो, बट मुझे इतना पता है जो आप भी समझ जाओगे कि एक पॉइंट चौड़ा है, एक पॉइंट पतला है और दिखने में ट्रायंगुलर है। तो क्या बन के आएगा? तो स्टूडेंट आप लोगों का बन के आएगा ये वाला इमेज, ठीक है ना। एक पॉइंट चौड़ा ये हो गया, एक पॉइंट पतला ये हो गया और स्टूडेंट ट्रायंगुलर ये बन गया। सो ये डार्ट दिखने में ऐसा लगेगा, ठीक है ना। जैसे कि इसका नाम है वैसे ही आप इसे समझने की कोशिश करो, उसी डिस्क्रिप्शन से हमें अपना आंसर निकालना है, है ना। वही हमें टेक्निक सीखनी है जिससे कि एग्जाम में ऑप्शन की हेल्प से आप अपने आंसर को ढूंढ पाए। सो इस वाले डार्ट में क्लियरली मेंशन है, ट्रायंगुलर दिखता है, एक एरिया वाइडर है, एक एरिया क्या है, नैरो है। सो कैसा बनाएंगे? ऐसा बनाएंगे, एक एरिया पतला हो गया, एक एरिया चौड़ा हो गया और दिखने में ट्रायंगुलर हो गया। सो स्टूडेंट यही जो आपका डार्ट होगा, ये डार्ट आपका सिंगल पॉइंटेड डार्ट कहलाएगा, ठीक है ना। इसको किस नाम से जानते हैं स्टूडेंट? सिंगल पॉइंटेड डार्ट और आपके स्टैंडर्ड डार्ट और हाफ डार्ट के नाम से जानते हैं। आगे ध्यान से देखिए स्टूडेंट, ऐसे डार्ट का यूज कहाँ पे किया जाता है ये भी हमें पता होना चाहिए। सो सिंगल पॉइंटेड जो डार्ट है स्टूडेंट, उसे ब्लाउज में बनाया जाता है, ठीक है, स्कर्ट्स में बनाया जाता है, हम इसे पैंट्स में बनाते हैं और फ्रॉक और कमीज में भी बनाते हैं, ठीक है। इस पॉइंट को याद रखिए स्टूडेंट कि ये जो ब्लाउज आपका होता है ना, ब्लाउज में ये वाले डार्ट डाले जाते हैं स्टूडेंट, स्कर्ट में डाले जाते हैं, पैंट्स में डाले जाते हैं, फ्रॉक में डाले जाते हैं और कमीज में डाले जाते हैं, ठीक है। ओके, सुरेश चंद्र गुप्ता जी मेरे फादर का नेम है। ओके प्रिया, ठीक है। चलिए तो ध्यान से देखिए स्टूडेंट, आपको ये भी पता होना चाहिए कि सिंगल पॉइंटेड डार्ट का यूज कहाँ कहाँ किया जाता है। सो ये सारी वो चीजें हैं जहां पे हम क्या यूज करते हैं स्टूडेंट, सिंगल पॉइंटेड डार्ट का इस्तेमाल करते हैं। बट जैसे कि एग्जाम UGC NET का है तो ऐसा है नहीं कि सिंगल पॉइंटेड डार्ट से क्वेश्चन दे दिया जाए, कुछ तो ट्विस्ट एंड टर्न चाहिए होंगे, कुछ तो ऐसा चाहिए होगा जो कंफ्यूज करने वाला हो बच्चों को, वरना वो UGC NET कैसे कहलाएगा, है ना। UGC NET का मतलब कंफ्यूजन ही तो होता है ना कि बच्चा बहुत कंफ्यूज हो जाए, बच्चा थोड़ा सोचे, बच्चा थोड़ा दिमाग लगाए, सीधा क्वेश्चन उसे ना मिले, तो यही UGC NET है। सो अब ये वाला डार्ट देखो, ये वो डार्ट है जहां से एग्जाम में काफी क्वेश्चन आते हैं क्योंकि ये कंफ्यूजन वाला डार्ट है, इसको हम समझते हैं, ठीक है ना। जो कंफ्यूजन वाला डार्ट है स्टूडेंट, इसका नाम है डबल पॉइंटेड डार्ट। इसका ये नाम कंफ्यूजन वाला नहीं है, मतलब मैंने रखा है, उसको समझो। सो आपका सेकंड कैटेगरी डार्ट की है स्टूडेंट, जिसको हम कहते हैं डबल पॉइंटेड डार्ट।
अब इस डार्ट के बारे में आपको पता होना चाहिए क्योंकि इस डार्ट का जब क्वेश्चन एग्जाम में आता है, इमेज भी लगा रखी है जी, आपका ही कमेंट मैंने पढ़ा था कल, सो मैंने आज इमेज, इमेज भी डाली है, मतलब अपनी क्लास की लास्ट स्लाइड में मैंने इमेज डाली है, वो मैं आपको भी दिखाऊंगी जब ये डिस्क्रिप्शन समझा दूंगी। सो मैंने कल एक कमेंट पढ़ लिया था कि मैम इमेज भी डाला करो, सो आज मैंने सोचा कि इमेज को भी ऐड करती हूँ जिससे कि बच्चों को और अच्छे से विजिबल हो जाए। ठीक है, चलिए ध्यान से देखिए स्टूडेंट, जब हम डबल पॉइंटेड डार्ट की बात करते हैं ना, सो इस डार्ट के बहुत सारे नेम होते हैं और इस डार्ट की एक खासियत ये है कि इसे एग्जाम में ना डबल पॉइंटेड डार्ट के नाम से बहुत कम पूछा जाता है। एक और इसका अनदर नेम है जिसके नाम से ये एग्जाम में काफी ज्यादा पॉपुलर है, वो नाम क्या है वो भी आपको बताती हूँ। Double pointed dart is also called as full dart, ठीक है ना, ये ध्यान रखिए स्टूडेंट, जो आपका डबल पॉइंटेड डार्ट होता है उसको हम फुल डार्ट के नाम से भी जानते हैं। These dart are pointed at both the ends and are wider at the middle. So हमें क्या चीज समझ में आ रही है स्टूडेंट कि जो ये वाला डार्ट होता है ये आपका दोनों पॉइंट पे क्या होता है, नैरो होता है, पर बीच में क्या होता है स्टूडेंट, आपका चौड़ा होता है, है ना। क्या लिखा है देखो, these dart are pointed at both the ends, जो इसके एंड होंगे स्टूडेंट उन दोनों एंड्स पे क्या होगा, नैरो होगा, पर ये बीच में क्या होगा स्टूडेंट, मिडिल में कैसा होगा, चौड़ा होगा। सो ऊपर पतला है, नीचे पतला है, बीच में कैसा है स्टूडेंट, चौड़ा है। इस डार्ट की ये क्या होती है, खासियत होती है। ठीक है, आगे ध्यान से देखिए student, they have two end points. अब इस डार्ट में आपको एक चीज और याद रखनी है कि इस वाले डार्ट के क्या होते हैं स्टूडेंट, टू एंड पॉइंट होते हैं, ठीक है ना। इस डार्ट में जो फिनिशिंग पॉइंट निकल के आते हैं, जो एंडिंग पॉइंट निकल के आते हैं, वो दो एंड पॉइंट निकल के आते हैं, ठीक है। टू वाइडर पॉइंट्स, और स्टूडेंट इसमें कितने होते हैं आपके, टू वाइडर पॉइंट्स होते हैं। And then legs and then connect all points together, और स्टूडेंट बाद में जो इसके लेग्स एरिया होते हैं वो सारे पॉइंट को आपस में जोड़ देते हैं, ठीक है ना। क्या बात है, आंसर आने शुरू हो गए हैं। तो इसमें क्या है स्टूडेंट, जो एंड पॉइंट्स हैं आपके दो होंगे, वाइडर पॉइंट स्टूडेंट इसमें आपका बीच में सेंटर में आएगा, और स्टूडेंट इसमें दोनों जो पॉइंट हैं वो आपस में जुड़े हुए होंगे। ये चीज आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। और ऐसे डार्ट को स्टूडेंट हम जानते हैं फिशी डार्ट के नाम से। सो ये वो पॉइंट है जो एग्जाम में काफी पूछा जाता है कि फिश डार्ट आपका कौन सा डार्ट होता है। सो इस वाले डार्ट को जब भी स्टूडेंट एग्जाम में पूछा जाता है, कभी भी डबल पॉइंटेड डार्ट के नाम से क्वेश्चन आता ही नहीं है। जब भी पूछा जाएगा स्टूडेंट तो ये फिशी डार्ट या फिश डार्ट के नाम से पूछा जाता है। इस चीज को याद रखिएगा स्टूडेंट, ठीक है ना। इसको अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए स्टूडेंट। इसे हम किस नाम से जानते हैं, फिश डार्ट या फिर फिशी डार्ट के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। इसको अच्छे से रिलेट करने की कोशिश कीजिएगा। इसे फिश डार्ट या फिशी डार्ट भी कहते हैं।
आगे देखो स्टूडेंट, बात करते हैं कि आखिर इस डार्ट का यूज कहाँ कहाँ किया जाता है। ठीक है, जब हम इस डार्ट को रिलेट करेंगे स्टूडेंट तो हमें यह भी पता होना चाहिए ना कि डार्ट का यूज कहाँ कहाँ पे करते हैं। So double pointed dart in use in bodice of plain blouses and kameez. Student ज्यादातर इस तरीके के जो डार्ट को हम यूज करते हैं उसको हम कमीज बनाने में करते हैं और स्टूडेंट जो बॉडेक्स होता है उसे बनाने में करते हैं। अच्छा, बहुत सारे बच्चे ना इस चीज में भी कंफ्यूज होते हैं कि आखिर बॉडेक्स होता क्या है। दो टर्म आपके एग्जाम में ना बहुत बार पूछे जाते हैं कि बॉडेक्स क्या है और सिलहूट क्या है। नाम सुना है सबने सिलहूट का student, beauty of nature. Okay, इस बार मैम मैं नेट का एग्जाम दूंगी, मेरा पीजी अपीयरिंग है अभी। मैम जी आपकी क्लासेस वेरी हेल्पफुल है, thank you so much. Okay, चलिए ध्यान से देखिए स्टूडेंट, मैं हिंदी मीडियम के बच्चों को भी पढ़ाती हूँ स्टूडेंट, बट मेरी क्लासेस में मेरे नोट्स जो है मैं, मैं मोस्टली इंग्लिश में रिलेट करती हूँ, बट आपको हिंदी एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश करती हूँ जिससे कि एटलीस्ट आपको एक अच्छा कंटेंट मिल सके। क्योंकि आपको पता है कि देखो मेरी क्लासेस के साथ मैं जानती हूँ कि कुछ बच्चों को ये इशू रहता होगा कि मैम ना इंग्लिश वाली लाइन को रीड करती है, हिंदी वाली लाइन को रीड नहीं करती। उसका रीजन ये है स्टूडेंट कि जब भी मैं पढ़ाती हूँ सो इंग्लिश वाले आपको पता है कि इंग्लिश में मैटर बहुत है और एक्चुअल में जो क्वालिटी कंटेंट है ना जहां से नेट में आएगा वो इंग्लिश की बुक्स में ही आपको मिलेगा। बट मैं ये नहीं कहूंगी कि आप अपना ट्रांसफॉर्मेशन कर दो कि जस्ट आप बदल दो खुद को कि ठीक है आप हिंदी की और मैं आपको कहूं नहीं आपको इंग्लिश में पढ़ना पड़ेगा, मैं ये बिल्कुल नहीं कहूंगी। इसलिए मैं बीच का रास्ता आप लोगों के लिए ढूंढती हूँ कि मैं आपको हिंदी भी दे दूं, इंग्लिश भी दे दूं, मैं इंग्लिश पढ़ूंगी, आपको समझाऊंगी उसे हिंदी में, जिससे कि आप लोग एटलीस्ट स्टूडेंट उसको समझने की कोशिश करो। अदरवाइज अगर मैं आपको चार लाइनें हिंदी की पढ़ के बताऊंगी आप सिर्फ उतना पढ़ोगे, एंड हिंदी की बुक्स में मैटर सीरियसली बहुत लिमिटेड होता है, आप भी जानते हो कि हिंदी की बुक्स उतनी अपडेटेड नहीं है। और आपको पता है कि UGC NET का लेवल ऐसा है, आप सीरियसली देखो, आप सब लोग इंटेलेक्चुअल पीपल हो, आप तैयारी कर रहे हो, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये लिख के बताना कि जितना सिलेबस ugc ने UGC NET में दे रखा है होम साइंस के सब्जेक्ट में, क्या उसकी हिंदी किताबें अवेलेबल हो पाएंगी? क्या हिंदी से ये सिलेबस कवर अप हो सकता है? मुझे नहीं लगता है स्टूडेंट। इतने टॉपिक्स तो आपके ऐसे हैं जो हिंदी में मिलते ही नहीं हैं, आप कहीं भी ढूंढोगे आपको मिल ही नहीं सकते। जैसे कि स्टूडेंट आपका फूड सर्विस मैनेजमेंट वाला सेक्शन कहीं नहीं मिलता, आपकी जो आपकी क्या होती है स्टूडेंट भोजन की शैलियां हैं नहीं मिलती, आप कितना भी ढूंढ लीजिएगा। कम्युनिकेशन की थियरी नहीं मिलेंगी कहीं भी। ऐसी चीजें जो होती हैं स्टूडेंट, ये ध्यान रखिएगा कि हमारे नंबर ना फिर कट जाते हैं, हमें वो उठाने हैं। मेरी क्लास का पर्पस ये है कि हिंदी वाला बच्चा भी एटलीस्ट अच्छे से इस एक्सप्लेनेशन को समझ के अगर नोट्स बनाएगा ना, तो वो भले इंग्लिश ना पढ़े, वो हिंदी में भी उन चीजों को लिख लेगा ना, उसका काम चल जाएगा। ये मेरी क्लास का पर्पस रहता है, इसलिए मैं दोनों लैंग्वेजेस में से मैं इंग्लिश यूज करती हूँ क्योंकि मैं वहां ज्यादा कंफर्टेबल हो जाती हूँ, बट आपको एक्सप्लेनेशन हिंदी में कोशिश करती हूँ कि बहुत अच्छे से दे पाऊँ।
ठीक है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन दोनों लैंग्वेजेस में रहता है स्टूडेंट आपके पेपर टू में, सो उसकी टेंशन नहीं है। बट हिंदी की लैंग्वेज जो एग्जाम में आती है वो बहुत ही शुद्ध हिंदी होती है, और सीरियसली जिन बच्चों ने इस बार का एग्जाम दिया है उन्हें पता होगा कि पेपर में कितनी डिफिकल्ट लैंग्वेज थी हिंदी वाली, वो आसानी से समझ में भी नहीं आती है, वो हिंदी भी कुछ अलग ही लेवल की हिंदी होती है, ठीक है ना। चलिए ध्यान से देखिए स्टूडेंट, नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा इसका पिक्चर। अभी मैंने दो टर्म आप लोगों के सामने बोले थे, सिलहूट क्या होता है और बॉडेक्स क्या होता है, ये मैं आपको भी बताऊंगी, पहले इसको समझा देती हूँ क्योंकि ये दोनों बिना एग्जाम के लिए क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है। चलिए देखिए, मैंने आपको क्या बताया था स्टूडेंट, पहला डार्ट बताया था जिसका नाम मैंने आपको बताया था स्टूडेंट सिंगल पॉइंटेड डार्ट, ठीक है जी। फर्स्ट मैंने आपको नाम बताया था सिंगल पॉइंटेड डार्ट, ओके जी। अच्छा एक बात और ध्यान रखिएगा, हिंदी मीडियम के बच्चे को भी मैं पढ़ाती हूँ स्टूडेंट, मेरे बैचेस में मैं नोट्स दोनों लैंग्वेजेस में देती हूँ। एंड अब मैंने एक और टेक्निक सोची है कि जो हिंदी वाले बच्चे हैं मैं उन्हें अपने बैचेस में प्योर हिंदी के नोट्स दूंगी, और वो भी इतने अच्छे नोट्स दूंगी जो उन्हें कहीं भी बुक्स में नहीं मिलेंगे। आज से मैंने ये प्रण लिया है क्योंकि आज मुझे ये रियलाइज हुआ कि शायद बच्चा जो हिंदी का है उसके लिए उतना जल्दी इंग्लिश को समझ पाना ईजी नहीं हो पाएगा। सो आज से मेरा टारगेट ये है, मैंने जो नया एक प्रण लिया है कि मैं हिंदी वाले बच्चे के लिए बहुत कुछ करूंगी और मैं इंग्लिश वाले के लिए तो हंड्रेड परसेंट मैटर दूंगी ही दूंगी, पर हिंदी वाले बच्चे को भी एक ऐसा कंटेंट दूंगी जो उसे किताबों में मिले ही ना, ऐसा ढूंढ के लेकर आऊंगी, ठीक है। सो देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे क्या लिखा है, ये ये आपको दिख रहा है, ये ट्रायंगुलर बन गया। ये क्या दिख रहा है स्टूडेंट, ये भी ट्रायंगुलर बन गया। यहाँ दो ट्रायंगल है, यहाँ एक ट्रायंगल है। सो अल्टीमेटली हमें पता क्या चल रहा है कि डार्ट मतलब ट्रायंगल। इतना तो दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है ना कि डार्ट मतलब ट्रायंगल, ये चीज हमें सॉर्टेड हो रही है क्योंकि दोनों चीजें दिखने में ट्रायंगुलर हैं, सो इन्हें ट्रायंगुलर तो हमें मानना ही मानना है। दूसरा पॉइंट क्या आ जाता है स्टूडेंट, ये इसका पिक वाला पॉइंट है, ये इसका मान लीजिए स्टूडेंट यहाँ पे अगर आप देखोगे सो ये पॉइंट वाला एरिया है, ये आपका वाइडर वाला एरिया है। ये पॉइंट आप लोगों को समझ में आ रहा है स्टूडेंट, इसको अच्छे से देखिएगा। ये आप लोगों का कौन सा पॉइंट है, पॉइंट वाला, और ये कौन सा है स्टूडेंट आप लोगों का, यहाँ पर देखोगे सो आपका जो चौड़ा वाला सेक्शन है डार्ट का, ठीक है। सो यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है स्टूडेंट कि सिंगल पॉइंटेड डार्ट जो बनाया जाता है उसमें स्टूडेंट एक हिस्सा आपका ये वाला होता है ब्रॉडर वाला, और एक हिस्सा आपका नैरो वाला होता है। ये पॉइंट सॉर्टेड है, इस चीज को ध्यान रखिए स्टूडेंट कि आपका ये वाला हिस्सा जो है स्टूडेंट ब्रॉडर है, एक हिस्सा पतला है। सो सिंगल पॉइंटेड डार्ट में सिर्फ एक पॉइंट होता है, इसलिए इसका नाम क्या रखा गया है स्टूडेंट, सिंगल पॉइंटेड डार्ट रखा गया है, ठीक है। इस चीज को याद रखिएगा, इसलिए इसका नाम क्या रखा है स्टूडेंट, हमने सिंगल पॉइंटेड रखा है।
दूसरा वाला जो डार्ट है स्टूडेंट, इसमें मैंने आपको क्या एक्सप्लेनेशन दी थी कि इसके दो पॉइंट होते हैं, यही बोला था ना कि इस वाले डार्ट में दो नैरो पॉइंट होते हैं। सो एक नैरो पॉइंट ये रहा स्टूडेंट और दूसरा नैरो पॉइंट ये रहा, ऐसा ही बोला था ना मैंने रिटर्न वाली एक्सप्लेनेशन में। सो एक नैरो पॉइंट यहाँ पे है, दूसरा नैरो पॉइंट यहाँ पे है और बीच में एक आपका ब्रॉडर एरिया है, ऐसा ही आपको बताया था। सो ध्यान से देखो स्टूडेंट कि इस वाले डार्ट में, जिसे हम फिश डार्ट कहते हैं या डबल पॉइंटेड डार्ट कहते हैं या फुल डार्ट कहते हैं, तीन नाम इसके हैं ना, fish dart, double pointed dart and आपका फुल डार्ट। सो यहाँ पे आप देखोगे, सो एक एरिया आपका चौड़ा वाला है, दो एरिया आपके पॉइंट वाले हैं और स्टूडेंट ये आपस में आकर मिल जाते हैं, ठीक है ना। इसलिए इसको किस नाम से जानते हैं स्टूडेंट, फिश डार्ट के नाम से जानते हैं। सो ये दोनों डार्ट के पिक्चर्स हैं। अब मैं आपको बता देती हूँ वो दो वर्ड जिसको मुझे आपको समझाना था। मैंने एक वर्ड यूज करा था सिलहूट और दूसरा मैंने यूज करा था स्टूडेंट आपका एक और वर्ड जिसको मैंने कहा था बॉडिक्स। सो बॉडिक्स एंड सिलहूट का मतलब होता क्या है वो आपको बताती हूँ। देखो जो सिलहूट होता है ना स्टूडेंट, वो वर्ड यूज किया जाता है एक ऐसे कपड़े के लिए जिसे आप जब बॉडी पे पहनो सो आपकी बॉडी की शेप क्लियरली विजिबल होनी चाहिए। एक ऐसा गारमेंट जो अगर आपने अपने शरीर पे धारण कर लिया तो आपकी बॉडी की शेप ना बिल्कुल वैसे ही दिखे जैसे कि उस कपड़े की शेप दिखे, यानी कि बिल्कुल जो बॉडी फिटेड ड्रेस होती है ना उसके लिए समझ लीजिए वर्ड यूज किया जाता है सिलहूट, ठीक है। चलिए दूसरा पॉइंट आपको और बता देती हूँ स्टूडेंट, मैंने बॉडीक्स वर्ड यूज किया था, आपको लिखा हुआ भी दिखा देती हूँ कि कहाँ पे लिखा है, जिससे बच्चे को किसी को स्पेलिंग नोट करनी हो सो गलती ना हो। ये लिखा है स्टूडेंट बॉडीक्स। बॉडीक्स का मतलब क्या होता है पता है? जब हम कोई भी गारमेंट पहनते हैं ना, सो गारमेंट में स्टूडेंट जो ये ऊपर वाला हिस्सा होता है ना, जैसे मान लीजिए आप ब्लाउज पहन रहे हैं, आप टॉप पहन रहे हैं, आप क्रॉप टॉप पहन रहे हैं, आप शर्ट पहन रहे हैं, सो जो किसी भी गारमेंट का एक ऊपर वाला सेक्शन है जो आपके ऊपर वाले पोर्शन को कवर अप करता है, उसे किस नाम से जाना जाता है स्टूडेंट? बॉडीक्स के नाम से जाना जाता है। और नीचे वाला पोर्शन हमारा लोअर गारमेंट होता है। इतना क्लियर है स्टूडेंट, यस और नो? जल्दी से बता दो एक बार। मैम टू पेपर में रिसर्च मेथड एंड स्टैटिक्स की क्लास नहीं होती है सेकंड पेपर में। ओके सो माधुरी पटेल, मैं आपको बता दूं कि पेपर टू में ना आपका रिसर्च और स्टैटिक्स इन्वॉल्व नहीं है, पेपर टू में सिर्फ पेपर टू है एंड पेपर वन में मैं रिसर्च पढ़ाती हूँ। सो वो पेपर वन का पूरा बैच अलग है जहां पे आपको टीचिंग, आपको इन्वायरमेंट, आपको higher education, research method, ICT, logical reasoning, आपका सब कुछ पढ़ने के लिए मिलेगा, ठीक है ना। सो ये क्लियर है स्टूडेंट? फुल फॉर्म वाला पीडीएफ नहीं मिला है। फुल फॉर्म वाला पीडीएफ किस किस को मिल गया है स्टूडेंट, यस और नो जल्दी बताओ।
ओके, चलिए आप लोगों को बता देती हूँ स्टूडेंट, जिन बच्चों को ये वाला डाउट है कि भाई बैचेस स्टार्ट हो गया है या नहीं हो गया है, बैचेस में एडमिशन ले सकते हैं नहीं ले सकते, कैसे ले सकते हैं, चलिए आपको ये चीज क्लियर कर देती हूँ स्टूडेंट कि देखिए मैं आपको बता दूं कि मेरा जो बैच है वो शुरू ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है। मैम आपकी क्लास बहुत छोटी लगती है, बहुत जल्दी खत्म हो जाती है। हाँ ऐसे कैसे होता है भाई, 45 मिनट पढ़ाती हूँ बच्चों, मेरी क्लास इतनी जल्दी खत्म कैसे हो जाती है? और कभी कभी तो 55 भी चला जाता है, है ना। मैम रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन इंग्लिश में ही करवाती हैं मैम, समझ नहीं आता है। शिप्रा साहू, ओके सो शिप्रा मैं एक काम करूंगी कि मैं आपकी जो आपकी ये कमांड है ना, मेरे लिए कमांड है, सो मैं इसको ध्यान रखूंगी कि मैं जो भी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन कराऊं आगे से मैं हिंदी में कराऊं, चाहे मुझे हिंदी स्पेशल करके एक क्लास लानी पड़ जाए मैं वो भी करा दूंगी, ठीक है ना। मुझे डिमांड्स बताते रहा करो, मैं जितना कोशिश कर पाऊंगी आप लोगों के लिए मैं कोशिश करूंगी कि मैं आपको बेस्ट ऑफ बेस्ट चीजें दे पाऊँ। सो हिंदी वाले बच्चों के लिए मैं ये डिमांड भी पूरी करूंगी कि एक हिंदी स्पेशल क्लास रखूंगी जहां पे मैं आपको कॉम्प्रिहेंशन सारे हिंदी में करा दूंगी। सो जो हिंदी में देखना चाहते हैं वो भी देख लेंगे, जो इंग्लिश में देखना चाहते हैं वो भी देख लेंगे, ठीक है ना। एक दिन ऐसी क्लास रख दूंगी जिससे कि बाकी बच्चों को डिस्टर्ब ना हो, ठीक है। बैचेस में कैसे इनरोल हो सकते हो स्टूडेंट, आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को गूगल पे सर्च करना होगा यहाँ पर अड्डा 24/7। जैसे ही स्टूडेंट आप लोग अड्डा 24/7 सर्च करेंगे आप लोगों को क्या देखने के लिए मिलेगा, ये सबसे पहले आप लोगों को एक पॉइंट देखने के लिए मिल रहा है ना, Adda 24/7 India's leading government job preparation platform. So आपको इस पहले वाले लिंक पर क्लिक करना है स्टूडेंट। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, एक ऑल कोर्सेज का ऑप्शन आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। ऑल कोर्सेज में स्टूडेंट जब आप देखेंगे तो आपको इस तरीके की एक विंडो ओपन होगी जहां पे सारे एग्जाम्स के नाम लिखे हुए हैं। आपको इधर साइड में एक आपको पूरा स्क्रॉल बार मिलेगी, यहाँ पे आपको ugc पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ugc पे क्लिक करोगे स्टूडेंट आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखेंगे, UGC NET December 2023, MP SET and UGC NET June 2023। इस पे जब आप क्लिक करोगे स्टूडेंट तो देखो आपको यहाँ पे बहुत सारे बैचेस मिल जाएंगे। बट जो पर्सनली मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आपको जिसमें एडमिशन लेना है जो आपके बेटरमेंट के लिए है, और ऐसा नहीं है कि मैं इसलिए कर रही हूँ कि वो महंगा है या ऐसा कर रही हूँ कि ठीक है जिससे आपका नुकसान हो जाए, नहीं, उसका लॉजिक आप समझना कि मैं क्यों कह रही हूँ। मैं आप लोगों के लिए सजेस्ट करूंगी स्टूडेंट कि आप लोगों को क्या करना होगा, व्यू ऑल कोर्सेज पे जाना है। जब आप व्यू ऑल कोर्सेज पे क्लिक करेंगे स्टूडेंट तो यहाँ पे आपको सारे बैचेस दिख जाएंगे। देखिएगा इन सारे बैचेस में से आपको जिस बैच में एडमिशन लेना है वो है UGC NET home science mega pack, ठीक है। इसमें एडमिशन लेने का फायदा क्या है वो आपको बता देती हूँ। देखो ये जो मेगा पैक है स्टूडेंट इसका रेट 5499 है, ठीक है ना। अगर आप इस पे मोर ऑफर पे क्लिक करेंगे, अभी आपको जब इसे आप ओपन करेंगे अपने सिस्टम पे, सो आपको 5499 का रेट दिखाएगा।
पर स्टूडेंट जब आपको करना क्या है, जब आप उस पर व्यू ऑफर पे क्लिक करोगे, यानी कि वहीं पे एक ऑप्शन आएगा मोर ऑफर का, जब आप मोर ऑफर पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक एंटर कूपन कोड का ऑप्शन दिख रहा है। इस पे जब आप क्लिक करोगे स्टूडेंट तो आपको मेरा कोड अप्लाई करना है। मेरा कोड है वाई पाँच सौ इकहत्तर। जैसे ही आप इस कोड को अप्लाई करेंगे स्टूडेंट, एंटर करते ही आपको ये बैच पांच हजार पचास रुपए में मिल जाएगा। इसका बेनिफिट क्या है वो बता देती हूँ। इसका बेनिफिट ये है स्टूडेंट कि एक तो इसकी वैलिडिटी एक साल की है, यानी कि एक साल तक जो भी यहाँ पे बैच मेरा लॉन्च होगा आप उसे सारे बैचेस को देख सकते हो, वो भी लाइव फॉर्म में, ठीक है ना। आप मेरी सारी की सारी रिकॉर्डेड क्लासेस देख सकते हो, आप मेरा जो लाइव बैच है वो अटेंड कर सकते हो। प्लस स्टूडेंट इस वाले बैच में आपको पेपर वन भी मिल जाएगा, यानी कि जिन बच्चों को पेपर वन की तैयारी भी करनी है उन्हें पेपर वन भी पूरा कंप्लीट यहाँ पे मिल जाएगा student. So paper one plus paper two दोनों चीजें यहाँ मिल रही हैं, रिकॉर्डेड प्लस लाइव क्लासेस मिल रही हैं, पेपर वन की मॉक टेस्ट मिल रही है। सो ये उनके लिए एक ऐसा एक मेन सोर्स है जहां से वो बहुत सारे एग्जाम्स को कवर अप कर सकते हैं। आने वाले एक साल के अंदर जो भी UGC NET का एग्जाम होगा, जो भी सेट का एग्जाम होगा, जो भी पीएचडी एंट्रेंस होगा, यहां तक कि टीचिंग के एग्जाम को भी आप इसी से कवर अप कर सकते हो, यानी कि D triple S B, UP TGT, PGT, ये सब भी स्टूडेंट इसी से कवर अप हो जाएंगे। सो एक मेगा पैक लेने से आपके सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो रहे हो रहे हैं और उस एक मेगा पैक में स्टूडेंट आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। सो जिन जिन बच्चों को एडमिशन लेना है स्टूडेंट वो इसमें ले सकते हैं। जो भी स्टूडेंट इस क्लास में अटेंड कर रहे हैं क्लास को, वो ध्यान रखिएगा कि ये paper one plus paper two combined आपको देता है, ठीक है ना। इस चीज का ध्यान रखो कि ये आपको दोनों चीजें देता है, पेपर वन भी देता है एंड पेपर टू भी देता है। अगर आप पेपर टू को अलग से खरीदते हैं स्टूडेंट या पेपर वन को अलग से खरीदते हैं तो उसमें आपको बहुत ज्यादा कॉस्टली पड़ेगा और इसके आपके लिए बेनिफिट्स बहुत ज्यादा है। सो आप इसे परचेस कीजिएगा। और अभी तक अगर स्टूडेंट किसी ने अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं की है तो वो कर लीजिएगा। वहां पे भी आप लोगों को अब एक फीचर मिलने वाला है कि जिस जिसको डाउट पूछना है वो मेरे से एप्लीकेशन पे भी डाउट पूछ सकता है, ठीक है ना। सो ये ध्यान रखिएगा कि जो बच्चे नए हैं जिन्होंने अभी तक एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं की है और मुझसे बात करना चाहते हैं, सो ये ध्यान रखिएगा स्टूडेंट कि वो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन का जो लिंक है स्टूडेंट वो मेरी क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, उस पर क्लिक करते ही आप उसे डाउनलोड कर पाएंगे। सो आई होप आपको क्लास में मजा आया होगा स्टूडेंट, ठीक है। चलिएगा student, bye bye, take care. I hope आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी।